नमस्कार प्रोग्रामर्स, आगे बढ़ने से पहले चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। और हम जो आ, क्या कहते हैं, हमने डेट फिल्टर के लिए जो लगाया था उसका वर्क कंप्लीट हो चुका है। साथ में ही इसका थोड़ा सा इंडेंटेशन हमको सही करना है सबसे पहले, और ये सर्च जो है ये वर्क करना चालू कर दिया है। तो अब सवाल ये उठता है, जैसे एक बार हम अगर ट्रायल करना चाहें, सपोज that छब्बीस से लेकर तीस तारीख तक, एंड अप्लाई किए, गो। ट्रांजैक्शन कोई नहीं था क्योंकि इसके बाद में कोई ट्रांजैक्शन ही नहीं हुआ, इसलिए हमको कुछ भी नहीं दे रहा है, ठीक है। बट हमको अभी क्या करना है, ये जो आ रहा है इतना हिस्सा इसको एक तरफ करना है और ये वाला हिस्सा एक तरफ। तो इसके लिए सिंपली हमें चलना कहाँ है, अब ये पेज जो है ये कस्टमर प्रोफाइल वाला पेज है, तो हमको चलना है सीधे कस्टमर प्रोफाइल वाले पेज पर। हम आए यहाँ पर, यही है वो एरिया इमेज ग्रुप वाला जो हमने यहाँ पर लिया है, ठीक है। और ये फॉर्म टैग से लेकर इतना हमने लिया है, ठीक है। ये एक हिस्सा है और दूसरा अब इसकी हमको ज़रूरत रही नहीं, तो ये वाला कोड हम कट कर देते हैं, ठीक है। तो अब सवाल ये उठता है, एक हिस्सा है ये सेक्शन वाला और दूसरा है फॉर्म वाला। तो इसको सिंपली हम क्या करेंगे, यहीं पर हम एक और ड्यू लेंगे, और ये ड्यू किसके लिए होगा, आप यहाँ पर देख रहे होगे कि ये कॉलन ट्वेल्व में पहले ही लिया गया है। कॉलन ट्वेल्व को ही हम और तोड़ने वाले हैं। कॉलन ट्वेल्व को हम तोड़ेंगे छः में और छः में, ठीक है। तो सिंपली ये वाला जो हिस्सा है ये आ जाएगा इस एच थ्री टैग के बाद में, और यहाँ पे हम क्लास दे देते हैं कॉल एम डी, या उसने कॉल ट्वेल्व लिया है तो हम यहाँ पे सीधे कॉल सिक्स देते हैं, ठीक है। एंड इसको एक टैब अंदर किया हमने, then यहाँ पर हमने एक डिव लिया और इसका क्लास हमने दिया कॉल सिक्स, और फाइनली इस फॉर्म को हम बंद करते हैं और ये पूरा का पूरा फॉर्म जो है इसको हमने एक टैब का स्पेस दिया एंड यहाँ पर हमने अपना डिव बंद किया। इसको पहले हम रिफ्रेश करके देख लेते हैं कि इसने क्या दिया हमको। सो, ठीक है, इसने ये कंटेंट यहाँ दिया और ये कंटेंट यहाँ दे दिया। That means कि काम तो इसने किया। और अब हम क्या करते हैं, जो ये वाली रो है इसको हम आठ दे देते हैं और इसको दे देते हैं चार। पूरा हमको बारह का करना होता है, तो इसको करने से जो नीचे डेट वाला सेक्शन है वो थोड़ा छोटा हो जाएगा। हो गया। अब फाइनली हमें क्या करना है, ये वाला हिस्सा इधर रखना है, ये वाला हिस्सा इधर रखना है। तो अब ये जो पूरा का पूरा हिस्सा था, कौन सा, कॉल एट का और कॉल फोर का, ये पूरा का पूरा हिस्सा हमको ले चलना पड़ेगा, रखना पड़ेगा एक रो के अंदर। तो इतना हमने सेलेक्ट किया, स्पेस दिया एंड यहाँ पर हम ड्यू देते हैं और ड्यू में हमने दिया क्लास रो ये क्लास रो का डिव स्टार्ट हुआ और इसके ठीक बाद में यहाँ पर हम इस डिव को बंद कर देते हैं, क्योंकि जब रो रहता है और रो के अंदर हम कॉलन बनाते हैं तो वो एक लाइन में बनता है। यहाँ पर रो था नहीं, इसीलिए ये ऊपर और उसके नीचे दिखा रहा है। तो अभी हम रिफ्रेश करते हैं, आ गया line by line. That means कि ये वाला काम हमारा कंप्लीट हो गया। अब यहाँ पर अगर हम चाहें तो यहाँ पर हम दे सकते हैं कि ये असल में है क्या, फिल्टर के लिए है। तो यहीं पर हम क्या कर सकते हैं, यहीं पर हम सिंपली स्पैन दे देते हैं या लेबल भी दे सकते हैं। तो लेबल हमने दे दिया और डेट फिल्टर, बस इतना देते हैं। रिफ्रेश करते हैं, देखते हैं कि ये हमें क्या दे रहा है। डेट फिल्टर यहाँ आया, हमको यहाँ नहीं चाहिए, हमको चाहिए यहाँ पर। तो अब इसके लिए क्या करना पड़ेगा हमें, फॉर्म का टैग लगा हुआ है, फॉर्म टैग के अंदर इनपुट है, ठीक है, इनपुट यहाँ पर है और यहाँ पर एक आइकन लगा हुआ है। तो हम ऐसा करते हैं, इसको पूरा का पूरा यहाँ से हम आ, सिंपली इतना हम कॉपी करते हैं और इस पूरी की पूरी लाइन को ही हम डिलीट कर देते हैं। आते हैं इसके अंदर फॉर्म ग्रुप के अंदर। फॉर्म ग्रुप के अंदर ये है वो डिव जिसके अंदर आ, आइकन लगाया गया है और इसी के अंदर यहीं पर हम देते हैं लेबल और यहाँ पर हमने पेस्ट किया। एक बार हम इसको रिफ्रेश करके देखते हैं कि ये कहाँ दे रहा है। आ गया सामने, ठीक है। तो डेट फिल्टर है, इसके आगे अगर हम स्पेस देना चाहते हैं तो हम स्पेस दे सकते हैं। स्पेस दे दिया, रिफ्रेश किया, दिख रहा है। या फिर अगर यहाँ पर स्पेस इस तरीके से नहीं आ रहा है तो हमको एक मिलता है and N B S P और कॉलन। ये क्या करता है, हमें एक एक का स्पेस देता है। तो मान लो हमने दो दिया तो दो का स्पेस ये हमको दे देगा डेट फिल्टर के बाद में। आ गया, इतना काफ़ी है, ठीक है। अभी देखो आप, डेट फिल्टर देने के बाद में इसका एरिया छोटा हो गया है, दिख रहा है, क्योंकि हमने इसको चार का ही स्पेस दिया था, इसीलिए इसको चाहे जो हम देंगे वो चार के अंदर ही इसको मैनेज करना है। तो अभी अगर हम फिर से चाहें तो बीस से लेकर छब्बीस के बीच में हम फिल्टर मारते हैं और देखते हैं कि ये रिजल्ट हमको क्या दे रहा है। मिल रहा है दो डेटा, that means कि ये काम ठीक है, इतना ये हो चुका है। अब हमारा नेक्स्ट वर्क क्या है, जब ये इतना काम हो गया है तो हम इस ट्रांजेक्शन को प्रिंट करना चाहते हैं, उसके लिए हम प्रिंट के लिए एक फॉर्म बनाएंगे। तो अब आ जाते हैं हम अपने एच टी एम एल के फॉर्म पे। आपको याद होगा यहाँ पर हमने थोड़ा समय पहले आ, पेजेस में गए थे और यहाँ पर हमने इनवॉइस देखा था। इनवॉइस पे अगर आएंगे, ये हम एच टी एम एल के टेम्पलेट पे हैं, याद रखना है। इनवॉइस में अगर हम आते हैं तो यहाँ नीचे हमें प्रिंट बटन दिख रहा है, ठीक है। इसको जब हम प्रिंट करेंगे तो आप नोटिस करिएगा, अभी हम जिस पेज पे हैं उसका नाम क्या है, invoice dot H T M L, और जब हम प्रिंट करेंगे तो ये जाएगा एक नए पेज पे, ठीक है, और ये नए टैब में खुलेगा। क्लिक किया, देख रहा है आपको invoice dash print dot H T M L नाम से एक नया पेज खुला है, मतलब कि हमें एक प्रॉपर नई डिज़ाइनिंग करनी है।
और ये जो नया पेज खुला है इसी का ये प्रिंट लेआउट में ओपन कर दिया। और इसको हम अगर चाहें पी डी एफ में सेव कर सकते हैं या प्रिंट कर सकते हैं। इसको कैंसिल करते हैं। ये आपको दिख रहा है सेम टू सेम क्या था, इस पेज का जो इतना वाला हिस्सा है इसी को ये यहाँ पर लेकर आए हैं फिर से, बट ये जो नोटिस वाला सेक्शन है वो इसके अंदर नहीं है। इसके साथ में ये जो नीचे के बटन थे ये भी आपको यहाँ पर नीचे देखने को नहीं मिलेंगे। तो अब हमारा काम क्या है, हम भी इसी तरीके से एक दूसरा पेज बनाएंगे प्रिंट करने के लिए। और उस प्रिंट में हम क्या करेंगे, जैसे यहाँ पर ये नाम आ रहा है, हम यहाँ पर नाम ही देंगे, ठीक है, यहाँ पर हम नाम देंगे और नाम के साथ में क्या होगा, यहाँ पर सिंपली फ्रॉम से टू जो है ये सब कुछ हम हटा देंगे। क्यों? क्योंकि हमको ये सब नहीं देना है। हम क्या देंगे, सिंपली यहाँ पर नाम हो जाएगा कंपनी का, डेट हो गया, और इसके बाद में यहाँ पर बंदे का डिटेल, मतलब कि कस्टमर का detail, suppose that customer name, customer I D and customer name, customer I D and from date to to date, इतना देंगे और नीचे फिर नंबर ऑफ ट्रांजैक्शंस होंगे। इसके अलावा और कुछ नहीं। और एक चीज़ ध्यान रखना है, ये जो डेट हम देंगे ये डिसेंडिंग ऑर्डर में ना होकर असेंडिंग ऑर्डर में होगा। मतलब कि हम देखते हैं जब भी हम क्या कहते हैं कोई भी ट्रांजैक्शन बैंक का निकालते हैं पी डी एफ फॉर्म में या जैसे भी, तो वो असेंडिंग ऑर्डर में होता है, डिसेंडिंग ऑर्डर में नहीं। मतलब कि ऐसा नहीं है कि लास्ट वाला जो ट्रांजैक्शन था वो सबसे पहले दिखेगा और सबसे पहले वाला ट्रांजैक्शन सबसे लास्ट में, ऐसा नहीं होता। इसी को हम असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर कहते हैं। तो अब हमें पेज बनाना है, तो हमारा जो पेज है वो असल में इस टाइप का तो है नहीं, हमारा पेज कैसा रहना है, इस टाइप का रहना है। तो हम क्या करेंगे, हम इसी पेज का लेआउट लेंगे, बट उसमें डिफरेंस क्या होगा, ये सब कुछ नहीं होगा। इसका ये छोटा सा हिस्सा होगा, या फिर हम ये वाला हिस्सा ले लेंगे, ठीक है, या फिर हम इसी को ले सकते हैं, और नीचे ये सब कुछ तो होगा बट आ, इतना ये होगा, या हम इसको भी हटा देंगे, ये भी हटा देंगे, ठीक है, बस ये इतनी डिटेल होगी। और अभी अगर हम इसको प्रिंट करते हैं सपोज that, तो ये क्या करता है, ये दिखाने को तो केवल इतना ही हिस्से का डाटा दिखाता है, ठीक है, लेकिन आप नोटिस करोगे इसके अंदर ये सारा कंटेंट दिखा रहा है। तो अभी हमारा काम क्या होगा कि हम ये सारा डेटा नहीं दिखा, या मतलब कि आ, ये इतना सारा डेटा हम नहीं दिखाएंगे, इसमें से कुछ एक ही डेटा दिखाएंगे। तब यही सेम टू सेम पेज जो है इसी को हमें करना है कॉपी। और याद रखना ये सब कुछ होगा किस पे, हमें यहाँ पर एक बटन के क्लिक पे ये सारा काम करना है। मतलब कि जो डेटा इस पेज पे मिल रहा है वही सेम टू सेम डेटा हमें उस वाले पेज पर भी ले चलना है, क्योंकि हम प्रिंट जो करने वाले हैं वो यहाँ पर जितना ट्रांजैक्शन दिख रहा है उसी को प्रिंट करना है। अब मान लो कि हम यहाँ से फ़िल्टर कर रहे हैं कि भाई एक महीना है जुलाई, उसमें हम एक जुलाई से लेकर इकतीस जुलाई के सारे ट्रांजैक्शन चाहते थे।
वो ट्रांजैक्शन आ गए यहाँ पर। अब हम चाहते हैं कि ये जो ट्रांजैक्शन आया है इसी को हम प्रिंट कर लें। तो अब यहाँ पर लॉजिक हमें क्या सोचना है कि इस वाले कस्टमर प्रोफाइल के इस वाले पेज पे जितना डेटा है उतना ही डेटा हम जो एक नया प्रिंट आउट के लिए फॉर्म बनाएंगे उस पर भी भेजना होगा। तो ये एक हमारे लिए चैलेंज है और सोचना है यहाँ पर कि हम कैसे इस पेज का डेटा एक नए जहाँ पर कि प्रिंट आउट का लेआउट बनाना है उस पर कैसे देंगे, क्योंकि एक बार वहाँ पर डेटा मिल गया तो फिर उसको हमें बस यहाँ पे सही तरीके से अरेंज कर देना और ज़्यादातर चीज़ें तो यही सेम टू सेम रखनी है। तो ये सब कुछ रखने पर भी हमें वो प्रिंट आउट कर देना है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप इसको थोड़ा सा सोचो और सोचने के बाद में ट्राई करो कि हम इसको कैसे करेंगे। और इसके लिए हम इसी वाले पेज को लेंगे और इस वाले पेज को लेने के बाद में हम अपना लॉजिक लिखेंगे। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि ये ट्राई करोगे कि कैसे इसको करना है और इसको करते समय अगर आपको कोई कन्फ्यूज़न आता है, डाउट आता है तो आप कमेंट करो। बट अच्छा तरीका यही होगा कि अब हम धीरे धीरे एडवांस की तरफ जा रहे हैं और हमारा जो मेन लॉजिक था वो लगभग लगभग पूरा कंप्लीट होता है। अब इसके बाद में क्या होगा कि बचे हुए कुछ इम्पॉर्टेंट या रिक्वायर्ड जो रिक्वायरमेंट होगी नई वाली, उसको हम इसको इसके अंदर बाद में इम्प्लीमेंट करेंगे। और वहाँ पर यह भी देखा जाएगा कि इन केस हम पूरा प्रोजेक्ट बना लेते हैं, इसके बाद में कुछ एक रिक्वायरमेंट निकल के आती है कि अरे हमको ये भी चाहिए था, हमको ये भी चाहिए था, तो वैसी चीज़ें फिर हम अपने बने हुए प्रोजेक्ट के अंदर कैसे इंप्लीमेंट करेंगे उसको भी देखेंगे। बट अभी का मेन टास्क क्या है कि इस पेज का हमें प्रिंट आउट निकालना है और सिंपली क्या है, एक ट्रांजेक्शन डिटेल्स हमको निकालनी है। उस ट्रांजेक्शन डिटेल के लिए हमको ये आइडिया मिल गया है कि हमको एक नया पेज तो बनाना है, बट चैलेंज ये है कि इस नए पेज पे हमको वही डेटा ले जाना है जो यहाँ पर हमने फिल्टर करके लेकर आए हैं। और इसमें भी केसेस दो हैं कि एक तो बाय डिफ़ॉल्ट वाला केस कि अगर हमने कुछ भी फिल्टर नहीं किया है तो जितना भी ट्रांजेक्शन है वो दिखता है, और अगर हमने फ़िल्टर कर लिया है मतलब कि एक टाइम बाउंडेशन के अंदर का डेटा मिल रहा है। अच्छा, यहाँ पर एक चीज़ और है, सपोज that मान लो कि हम यहाँ पर आए और इसको हम एक बार को यहाँ से एंटर करते हैं, एंटर किया, हम यहाँ पर आए, आ, अच्छा हमने ये वो वाला तो यहाँ से हटा ही दिया, ये एक रेंज में ही दे रहा है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब अगर हमको इतना समझ में आ गया है तो चलो हम इसके लिए एक नया पेज बना ही लेते हैं पहले। तो नया पेज बनाने के लिए हमको करना क्या है, सिंपली पहले तो यहाँ से कुछ नॉन रिलेवेंट फाइल्स को हम अब हटाते हैं, क्योंकि यहाँ पर जिन फाइल्स की ज़रूरत नहीं है उन्होंने फालतू में जगह घेर रखी है और उनको हटाने से थोड़ा हमको स्पेस मिल जाएगा। ओके, ये फुटर भी हटा दिया हमने एंड ऑल कस्टमर डिटेल्स भी हटा देते हैं, ठीक है।
हमको किस पेज पे ध्यान देना है, हमें ध्यान देना है कस्टमर प्रोफाइल पे, ठीक है, क्योंकि इसी पेज का हमें हूबहू नकल बनाना है। लेकिन आ, सबसे पहले चलो इसका हम एक कॉपी बना लेते हैं। कस्टमर प्रोफाइल है, कस्टमर प्रोफाइल को हमने यहाँ से राइट क्लिक करके कॉपी किया एंड यही कस्टमर वाले फोल्डर में हमने इसको पेस्ट कर दिया। आगे नई फाइल, इसको हमें रीनेम करना है सबसे पहले तो तो हम इसको रीनेम करते हैं किस नाम से, कस्टमर प्रोफाइल डैश प्रिंट, ठीक है, कस्टमर प्रोफाइल डैश प्रिंट नाम से हमने कर लिया। लेकिन अभी सवाल ये उठता है कि हमें सबसे पहले हमारे इस वाले पेज पर जैसे यहाँ पर प्रिंट का बटन है वैसे ही यहाँ पर भी हमें प्रिंट का बटन देना है। तो इसके लिए अब हम सबसे चल पहले चलते हैं invoice dot H T M L वाला जो पेज है इसका कोड देखते हैं। तो सिंपली कंट्रोल you करते हैं और यहाँ पर प्रिंट है तो हम यहाँ पे फाइंड करते हैं सिंपली प्रिंट। आ गए तो नहीं, अभी नहीं आए। तो ये रहा वो section, this row will not appear when printing, ठीक है, this row will not appear when printing, इतना सही है। यहाँ पर क्या किया गया है, एक invoice print dot H T M L नाम पर ये एक एंकर टैग है, असल में दिख रहा है आपको, ये पूरा का पूरा एक एंकर टैग है। और इसमें क्या दिया गया है, एक टैग दिया गया है, प्रिंट नाम दिया गया है और उसके नीचे सबमिट पेमेंट का एक बटन भी लगा हुआ है। मतलब कि सबमिट पेमेंट का अलग बटन है और जनरेट पी डी एफ एक अलग बटन है और ये एक अलग बटन है। और हमें जो चाहिए था वो क्या चाहिए था, यही चाहिए था, ठीक है। और इस पर सिंपली किया क्या गया है, इस पर किया ये गया है कि invoice print dot H T M L पे ले जाया गया है। उसके अलावा फुटर में भी कुछ है यहाँ पर, कंटेंट रैपर नो प्रिंट। ये नो प्रिंट क्या है, अगर आप ध्यान दो, क्लास है, क्लास के अंदर नो प्रिंट करके एक क्लास बनाई गई है जो कि उस एरिए को हाइड कर देगा या प्रिंट नहीं करने देगा। तो हमको ये वाला सेक्शन लगाना होगा। इसके अलावा नीचे अगर हम देखते हैं तो कुछ ऐसा है क्या बूट जे एस की फाइल, तो यहाँ पर कोई भी ऐसी जे एस की फाइल नहीं मिली हमको। प्लस हम हेडर में भी चल के देख लेते हैं कि क्या प्रिंट के लिए यहाँ पर कोई सी एस एस फाइल है, कुछ भी नहीं है। ओके, फाइनली हम अगर यहाँ पर आते हैं, that means कि यहाँ पर कुछ ज़्यादा काम नहीं किया गया, एक रेफरेंस दिया गया है और टारगेट दे दिया गया है नए टैब में खोलने का और सिंपली मैसेज है। तो अब सवाल ये उठता है कि invoice print dot H T M L में कुछ ऐसा कोड है जिसकी वजह से क्या ट्रिगर हो रहा है, प्रिंट ट्रिगर हो रहा है। जैसे हम इसको एक बार रिफ्रेश करके देखते हैं, दिख रहा है आपको? यही डाउट था मुझे। क्या डाउट है? आपने नोटिस किया कि हम जब invoice dash print dot H T M L को रिफ्रेश कर रहे हैं, ये ऑटोमेटिक प्रिंट मोड खोल दे रहा है, दिख रहा है? बट ये काम हमें यहाँ पर नहीं मिल रहा है invoice print dot H T M L में। मतलब कि इस invoice print dot H T M L page पे एक javascript का कोड लगा ही लगा है। चलो देख लेते हैं उसको और इससे हमारा डाउट क्लियर हो जाएगा कि ये कैसे प्रिंट का पॉपअप मैसेज खोल रहा है। आपको दिख रहा है यहाँ पर, यहाँ पर हमको कोई भी सी एस एस नहीं मिल रही है। यहाँ पर एक मीडिया प्रिंट लगाया गया है at the rate media print, जो कि ब्लैंक है। बट हम थोड़ा सा नीचे चलते हैं एंड यहाँ पर आपको दिख रहा है एक छोटा सा स्क्रिप्ट कोड लगा है। ये असल में क्या है, ये javascript का कोड है। javascript में window dot add event listener नाम से हमको एक मेथड मिलता है और ये मेथड क्या करता है, इस मेथड के थ्रू हम किसी भी इवेंट इवेंट को कॉल कर सकते हैं। अब जैसे हमको क्या करना था, विंडो डॉट प्रिंट, मतलब कि ब्राउज़र के अंदर जो हम राइट क्लिक करके प्रिंट वाला ऑप्शन क्लिक करते हैं उसी को ये ऑटोमेटिक यहाँ से ट्रिगर कर रहा है। किसकी मदद से? विंडो डॉट प्रिंट मेथड की मदद से। और इसके पीछे लॉजिक क्या लगाया गया है, सिंपली यही कि ब्राउज़र में जो प्रिंट वाला ये ऑप्शन है इसको हम यहाँ से क्लिक करके जो काम कर रहे हैं वही ये ऑन लोड पे कर रहा है। ठीक है, मतलब कि हम इतना कोड अगर हमारे बनाने वाले पेज में लगा देंगे तो ये ऑटोमेटिक क्या करेगा, ये ऑटोमेटिक एक प्रिंट का पॉपअप ओपन कर देगा। अगर अभी के लिए हमको यही चीज़ देखनी है तो हम क्या करते हैं, इस कोड को मैंने कॉपी किया, आपको ये दिख रहा है ये लोड, ये भी हम फाइंड आउट कर सकते हैं यहाँ पर, ये कहीं और से नहीं आ रहा है, सिंपली ये एक क्या है, मैसेज है एक तरीके से कह लिया जाए। तो चलो हम इसको कॉपी करते हैं और ले चलते हैं ट्रायल पर्पज के लिए कहाँ पर, अपने कस्टमर प्रोफाइल वाले पेज पर। तो हम आए कस्टमर प्रोफाइल प्रिंट की जगह पर कस्टमर प्रोफाइल पे, और यहाँ नीचे आ, एक चीज़ याद रहे, आ, हम इसको दे रहे हैं यहाँ पर, ठीक है। और एक बार हम क्या करते हैं, सिंपली इस पेज को रिफ्रेश करते हैं। दिख रहा है आपको? That means कि अब आपको ये समझ में आ गया होगा कि ये असल में विंडोज़ डॉट लिसनर जो है वो क्या काम कर रहा है। हम इसको किसी भी पेज में रखेंगे ये उसको प्रिंट मोड में ओपन कर देगा और यही काम हमको करना है। तो हमको काम बस करना क्या है, एक प्रॉपर डिज़ाइन बनाना है जिसको कि प्रिंट मोड में ओपन कर दिया जाए, और हम वही करने चल रहे हैं। और अमूमन आपको अब कोड पता चल चुका है हमको करना क्या है। सिंपली हम एंकर टैग ले रहे हैं, तो ये कोई नई चीज़ नहीं है, बस हम क्या कर रहे हैं, एक प्रिंट का मैसेज देने के लिए ये सारा काम कर रहे हैं। तो मान लो हम यहाँ से कॉल ट्वेल्व में ही ये लिया गया है, ठीक है, नो प्रिंट जोन करके। तो हम चाहें तो इस वाले सेक्शन को ले सकते हैं, या फिर हमारे इस वाले पेज में ये वाला जो एरिया है इसको हम पहले चल के देख लेते हैं, और इसको यहाँ से हम कंट्रोल जेड करते हैं और फिर चलते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर ऐसा कोई सेक्शन तो हमको मिल नहीं रहा है, सेक्शन है सिंपली और सेक्शन के अंदर कुछ है नहीं ऐसा। और जो ड्यू है, अगर हम ड्यू को देखें ऊपर चल के, इस सेक्शन को बंद करें अगर हम, तो ये कंटेन कंटेनर फ्लूइड है और कंटेनर फ्लूइड के बाद में सेक्शन बंद हो गया है। तो ये एक रो है, रो के अंदर कॉल ट्वेल्व है, कॉल ट्वेल्व दिख रहा है। यहीं पर हम एक नया कॉल ट्वेल्व ले सकते हैं, मतलब कि ठीक है। तो अब हमको करना क्या है, हम आते हैं यहाँ वाले कोड पे और ये रो लिया गया है नो प्रिंट। वैसे हम चाहें तो पूरा का पूरा रो ही ले लेते हैं। तो यहाँ से लेकर हमें ये रो लेना है यहाँ तक। रो लेते समय ध्यान क्या देना है ड्यू का, कि ये ड्यू जो है ये ड्यू सिंपली आकर क्लोज कहाँ हो रही है। थोड़ा सा डाउट है मुझे, अगर हम लास्ट वाले से देखें ये वाला ड्यू जो है ये इसके लिए बंद हुआ है, ये वाला ड्यू ठीक है। कॉपी किया हमने और हम असल में यहाँ पर ना लेकर क्या करेंगे, इस रो के बाद मिलेंगे। तो ये रो यहाँ पर बंद हो गई, ख़त्म हो गई, और ये वाली रो जो है यहाँ पर बंद हो गई, ठीक है। यही रो था, आ, ये रो था, थोड़ा सा कन्फ्यूजन हो जाता है। ये रो यहाँ पर बंद हुआ, यहाँ पर हमने पेस्ट किया। पेस्ट करने के साथ में इसका थोड़ा सा इंटेंट। अच्छा एक चीज़ और देखो आप यहाँ पर, अगर हम पूरे कोड को सिलेक्ट कर लें और राइट क्लिक करें तो यहाँ से हमको वी एस कोड में एक शॉर्टकट मिलता है किसका, फॉर्मेट डॉक्यूमेंट। मतलब कि डॉक्यूमेंट जो हमारा है उसको ऑटोमेटिक ये एक सही फॉर्मेट में अरेंज कर देगा। क्लिक करके देखें, आपको इस वाले हिस्से पे ध्यान देना है। तो मैंने इसको क्लिक किया, दिख रहा है ऑटोमेटिक इसने इसको सही ढंग से अरेंज कर दिया। खैर हमारा काम क्या है, हमको बस यहाँ पर चल के ये देखना है कि क्या इसके नीचे एक प्रिंट वाला ऑप्शन बटन आया कि नहीं आया। रिफ्रेश करते हैं, दिख रहा है आपको यहाँ पर प्रिंट आ गया, जनरेट पी डी एफ और सबमिट, ठीक है। तो हमको इतना सारा चीज़ तो नहीं चाहिए है, बस हमको चाहिए क्या था, ये प्रिंट वाला बटन, और इसके नीचे हमको स्पेस चाहिए है। तो उस स्पेस के लिए हम क्या करेंगे, ये जो रो है आ, ये जो रो है इसी के नीचे हम बी are they देते हैं, या इसके अंदर भी हम बी are they सकते हैं। तो हम सिंपली यहाँ पर एक बी are they दिए, या हम चाहें तो दो बी are they दिए और रिफ्रेश किए एक बार, आ गया स्पेस। और ये जनरेट और सबमिट पेमेंट जो है इसको हम अभी के लिए कमेंट कर देते हैं, माइट भी हो सकता है आगे हमको इसकी ज़रूरत पड़े, अभी नहीं है तो हम इसको कमेंट कर देते हैं। अब हमारा काम किस पे बचा, इस वाले सेक्शन पे बचा। लेकिन अब यहाँ पर सवाल ये उठता है कि हमको सारा का सारा डेटा कहाँ ले जाना है, invoice print dot H T M L पे ले जाना है। तो यही हमारे लिए सबसे बड़ा चैलेंज है कि हमको सारा का सारा डेटा वहाँ पर ले जाना है। तो अब हम कर क्या सकते हैं इसके लिए, थोड़ा सा इसको हम थोड़ा सा पहले समझने की कोशिश करते हैं। हम आ गए अपने कस्टमर प्रोफाइल वाले पेज पे, ठीक है। कस्टमर प्रोफाइल वाले पेज पे अगर हम ध्यान दें तो हम सबसे पहले यूनिक आईडी ले रहे हैं और उसके बाद में हम प्रोफाइल का डेटा ले रहे हैं, ठीक है। प्रोफाइल का डेटा लेने के बाद में हम यहाँ पर क्या कर रहे हैं, डेट रेंज लिए, और डेट रेंज जो कुछ मिलता है अगर तो हम यहाँ पर आएंगे, अदरवाइज हम डेटा लेंगे यहाँ से, ठीक है। और उसके बाद में सिंपली हम यहाँ पर क्या कर रहे थे, हम एक यहाँ पर बनाए हैं क्या, व्यू का पेज, और इसी पे ये सारा डेटा हम ट्रांसफ़र कर दे रहे थे। That means कि हमको यहाँ पर दिमाग ये लगाना है कि जैसे हम यहाँ पर this load view template page का नाम दिया हमने, पेज का नाम है ये, और इस पेज पे हमने ये सारा डेटा भेज दिया। क्या वैसे ही हम यहाँ पर ऐसा लॉजिक नहीं लगा सकते हैं कि यही सेम डेटा इस पेज पे भी चला जाए और यही सेम डेटा यही इसी सेम कंट्रोलर से एक दूसरे पेज पे भी चला जाए? जैसे कि यहाँ पर हमारा पेज क्या है, कस्टमर प्रोफाइल डैश प्रिंट का। तो ये सोचने वाली बात है। इस प्रिंट में यहाँ पर हमको अंडरस्कोर देना है, फाइल के नेम में थोड़ा सा चेंज है, रीनेम कर लेते हैं। यहाँ पर जो हमने प्रिंट दिया है, प्रिंट से ठीक पहले अंडरस्कोर दे देते हैं, इसलिए क्योंकि हमने जब सारी फाइलों के नाम का पैटर्न अंडरस्कोर से ही किया है तो वही करते हैं। हम थे कहाँ पर, welcome के कंट्रोलर पे। तो सोचना क्या है हमें कि क्या जैसे हम इस कंट्रोलर से एक पेज पर, एक एच टी एम एल के पेज पर सारा डेटा भेज रहे हैं, वैसे ही क्या हम एक सेम क्या कहते हैं सिमिलर मेथड से एक साथ एक से ज़्यादा जगह पर डेटा भेज सकते हैं कि नहीं। अब यही है आपका मेन टारगेट पॉइंट जहां पर कि दिमाग लगाना है, क्योंकि हमने पेज बना लिया, हम आ, क्या कहते हैं बटन जो लगाना चाहते थे वो भी लगा लिए। फाइनल हमारा लॉजिक जो आकर अटक रहा है वो अटक रहा है यहाँ पर, और मैं ये काम आपके लिए छोड़ रहा हूँ कि आप इसको खुद से करने का ट्राई करो। उम्मीद करता हूँ कि आप इसको कर पाओगे। अगर नहीं होता है then हम नेक्स्ट वीडियो में इसको कंप्लीट करेंगे। तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। कोडिंग करते रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। फिर मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में इसको जहाँ पर हमने छोड़ा है इसके आगे के वर्क के लिए। तब तक के लिए जय हिंद, नमस्कार।